आपको जानकारी देंगे कि रोपा मड़ुआ की वैज्ञानिक खेती कैसे की जाती है।
तो सबसे पहले मैं किसान भाइयों को ये बताना चाहूँगा कि मड़ुआ का खेती दो तरह से किया जा सकता है। एक तो हम लोग डायरेक्ट सोइंग करते हैं और एक रोपा विधि से करते हैं। जो डायरेक्ट करते हैं, जो सीड के थ्रू करते हैं, जो डायरेक्ट जो बीज है, इसको हम लोग तीस सेंटीमीटर के दूरी पे लगा खेत को का अच्छी तरह से निकाई गुड़ाई करके तीस सेंटीमीटर के दूरी पे लाइन बना लेंगे और लाइन में इस मड़ुआ का सीड को डालेंगे। और सीड डालने के पहले कुछ आवश्यक जो जानकारी है वो हम किसान भाइयों को देना चाहेंगे। इसमें जो खाद की मात्रा है वो 40, 30 और 20 40, 30 और 20 केजी प्रति हेक्टेयर। एक हेक्टेयर का मतलब है कि ढाई एकड़, यानी ढाई एकड़ कहें या एक हेक्टेयर कहें, इसमें 40 किलो नाइट्रोजन देंगे और 30 किलो फास्फोरस देंगे और 20 किलो पोटास देंगे। ये आप यूरिया के थ्रू दे सकते हैं, डीएपी से दे सकते हैं। नाइट्रोजन डीएपी से अगर देंगे तो उसमें फास्फोरस मिल जाता है, लाल खाद जिसे पोटास कहते हैं, उसकी मात्रा कम रहती है, लेकिन उसको भी देना आवश्यक है, क्योंकि जब आपका फसल रिप्रोडक्टिव ग्रोथ में चला जाता है, जिस समय उसमें आ, आ, दाना लगता है या दाना के कह, पहले कहें कि उसमें जब दूध लगता है, उस समय आ, जो पोटास जो खाद है इसकी जो वैल्यू है इसका बढ़ जाता है। और जिस समय आपके खेतों में जब आ, ये पौधे में जब पत्ते आते हैं, उस तना का डेवलपमेंट होता है, उस समय नाइट्रोजन का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा होता है। उस समय हम लोग यूरिया या डीएपी जो देते हैं इसका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा होता है। और यूरिया का जो छिड़काव है एक साथ नहीं करें। जिस समय हम लाइन सोइंग करेंगे, कतार से कतार आ, का जो सीड गिराएंगे, उस समय आधा यूरिया ही डालेंगे जितना भी आपको रिकमेंड किया जाता है। और जो आधा यूरिया बच जाता है उसको दो अलग-अलग दिनों में, एक 25 से 30 दिन सोइंग के बाद और दूसरा 50 से 60 दिन सोइंग के बाद उसको हम लोग दो बार में डालते हैं। बात ये हो गया डायरेक्ट अगर आप मड़ुआ का खेती करते हैं तब। अगर मड़ुआ का खेती करने में आप।
रोपा का भी उपयोग करते हैं तो रोपा के लिए सबसे पहले आपको सीड, जिस तरह धान का खेती में रोपा करते हैं उसी सेम वही विधि यहाँ भी अपनाया जाता है। और जब रोपा विधि करेंगे तो सबसे पहले मड़ुआ का जो सीड है, बीज को सबसे पहले हम अपने खेतों में जो थोड़ा सा ऊंचली ऊँचा भूमि है वहाँ पे सीडलिंग तैयार कर लेंगे। वैरायटी के रूप में बी एम दो, बी एम तीन, बी बी एम दस, ये सब वैरायटी है जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। एक हेक्टेयर में अगर आपको खेती करना है तो आठ से दस किलो प्रति हेक्टेयर, मतलब अगर एकड़ में कन्वर्ट करेंगे तो तीन किलो आपका सीड लगेगा एक एकड़ में। उस हिसाब से सीडलिंग तैयार कर लें और 25 से 30 दिन का जब सीडलिंग तैयार हो जाए तो आ, उसे रोपा कर सकते हैं। रोपा करने के पहले आप जानते हैं खेतों को आ, अच्छी तरह से तैयारी कर लेते हैं। जिस तरह धान का खेती करते हैं उसी तरह से इसका भी रोपाई होता है। और इसमें एक चीज़ इसमें भी ध्यान दें कि जब रोपा विधि करेंगे उसमें भी जिस तरह से डायरेक्ट सोइंग किए थे 30 सेंटीमीटर के दूरी पर, तो लाइन का लाइन के बीच का दूरी 30 सेंटीमीटर यहाँ भी होना चाहिए। अगर रोपा विधि करते हैं या डायरेक्ट सोइंग भी करते हैं, दोनों में अगर गोबर का उपलब्धता है तो पाँच क्विंटल प्रति हेक्टेयर गोबर सोइंग के पहले जिस समय आप अपने खेतों का तैयारी कर रहे हैं उस समय ज़रूर दे दें। उससे आपके खेतों का जो उर्वरा शक्ति है वो बना रहता है, क्योंकि हम लोग नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास ये तीन खाद का जो बात करते हैं, इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट जो होते हैं उसकी उपलब्धता नहीं हो पाती है। इसीलिए हम लोग बोलते हैं गोबर के खाद देने के लिए, क्योंकि गोबर का खाद एक ऐसा खाद है जिसमें कि माइक्रो न्यूट्रिएंट की उपलब्धता करा देता है।